हालो एबरेवन आज हम बना रहे हैं अलु सोय बिन की सब्सब्जी देखेगा यहाँ पर यह पर रूप इन को तो करके उसे पानी से जोड लिया अपि आलु कटकर लिया है अप्रेमने की से प्राइब करने के दुख में करने के दाल है जो आप्ना में लिए यह और प्रीज दाल दीए है उसे अप्राइ करें नि जोनों के बाद कीरमिक निए आपकाने एफ करें देखें दोस्तों माई प्राइट नोगों अब यह प्राइट अब इस दाले निए यहां पर हमने जाट चली ले लिया है और हल्दी ले लिया चल चली अदर यहां तो को दाविज भूने थेश्के नशाव दाना है और यह तो के मशाले को ख्राय करण गाएं वाट्राइ दीद दिदे गाया है, नवघी वड़िया में सब्सक्राइब पर आध्रक का पेश्थ और ठीद पीज्चे के रोल्ट ब लुट का नमक स्ब्सक्राइब यो मिल दो घुट अब दालेंगे अग्जक का पेश्थ अचैनले पीचिए से ज़ाया है, पीज्ची के खे अब हम इसे डालने के बाद अब हम इसका रखनी है उतना पानी दालने के बाद अब हम इसका रखन बंद करके इसमें सीटी लगाएंगे अब हम ने रखनी है दो सो अब अब हमने यहां अलए गश्यार अब हमने कात लिया और एक बाद अब हम रहे से आज़ आए ने करने के बाद आप कूकर अब कर देंगे लक्कन को लेंगे देखिए दोस्तों यहां पर हमारी सोयविन की सब्जी बनकर तयार है अब इसमें डालेंगे देखिए चलागर देखते हैं कैसी दोड़ी है इतना बड़िया कलर आया है इसमें और जो हमने हर धन्या काटके रखा है वो हम इसमें डाल देगे हर धन्या डालने के बाद देखिए कितना कलरफुल हो गई हमारी सब्जी हम इसमें एक चम्बस देशीगी डालेंगे देखिए देशीगी डालने से हमारी सब्जी का टेस्ट बढ़ जाता है देखिए यहां पर हम देशीगी डाल रहे हैं एक चम्बस देशीगी डालने के बाद इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है यह हमने अपने ट्राय करके देखा था एक बार फिर हमें बहुत अच्छा लगा फिर हम इसे सभी सब्जी में डालने लेगे देशी के ऊपर से देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी रेसिपी अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज हमारी रेसिपी को लाइक कीजिएगा और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक्ट